हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो कई सारे स्टूडेंट्स जो है डिमांड रख रहे हैं कि सीजीएल 2023 का रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए। कल जो है एक ट्विटर कैंपेन भी किया गया, ठीक है। तो इसकी क्या आउटपुट आएंगे, है ना, क्या चीजें हैं, उन सब पर जेन्युइनली बात करेंगे। तो प्लीज अपने बुद्धि विवेक का आपको क्या करना है, यूज करना है, ठीक। आप इस बात को समझिए कि जब भी हम कोई बात बोलते हैं तो उसमें दो में से किसी एक तरफ पर हमारी बातें जाएंगी। तो किस तरफ हमें बात करने में ज्यादा फायदा होगा, आप इसे भली बात समझ सकते हो। जैसे क्या ट्विटर कैंपेन होना चाहिए, तो अगर मैं इसके फेवर में जाऊंगा तो मेरे पास जो सपोर्ट आएगा वो उन स्टूडेंट्स का आएगा, चाहे वो सही हो चाहे गलत हो। देखो, जो बच्चे के 120 नंबर भी होंगे वो ये चाहेगा उसका कॉल आ जाए, यानी उसको मेंस देने दिया जाए। तो ज्यादा स्टूडेंट्स पास होते हैं या ज्यादा स्टूडेंट्स फेल होते हैं, तो फेल होते हैं। तो ऐसी बात करो जो कि फेल होने वाले बच्चों को पसंद आए और उन्हें लगे कि यार ये व्यक्ति जो है हमारे फायदे की बात कर रहा है। बात को पूरा सुनना, आधा सुनोगे तो पूरी बातें समझ में नहीं आएंगी, है ना। फिर उसके बाद अगर हम ऐसी बात करें जो केवल उन बच्चों के फायदे के लिए है जो पास हो गए, क्योंकि भाई बात जो हम करेंगे क्लियरली करेंगे, पॉलिटिशियंस तो है नहीं कि बीच की बात कर दी, है ना, किसी एक की तरफ वो ज्यादा झुक जाएगी। तो अगर पास वालों के हित की बात करेंगे तो हमारे सपोर्ट में कम बच्चे हैं, है ना, और वो वैसे भी बुद्धि विवेक रखते हैं तो उनको कोई ज्यादा मैटर नहीं है। तो बात अधिकतर ऐसी आपको यूट्यूब पर देखने को मिलेगी, चाहे कोई भी सर्कमस्टेंसेस हो, जो ज्यादा बच्चे अपने सपोर्ट में लेके आ सके। साथ ही साथ आप ये भी देखोगे यार यूट्यूब पर आप में से ही कुछ स्टूडेंट्स होंगे, बहुत आपका छोटा सा पार्ट स्टूडेंट्स का, जो यार कुछ भी अफवाह फैला रहे हैं। अधिकतर इसमें स्टूडेंट्स ही हैं, है ना, जो कहीं पढ़ा नहीं रहे, अपना फेस दिखाते नहीं और बोल देते हैं आ गई खुशखबरी, आ गया 2023 का रिवाइज रिजल्ट। आप देखिए खुद यूट्यूब पर कि वो कहीं ना कहीं बस मेन मकसद क्या है यार, देखो सबको आ, आगे बढ़ना है आज की डेट में, कैसे भी बढ़े। फेक न्यूज बहुत ज्यादा, तो समझ में नहीं यार रियलिटी है क्या, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ही स्टूडेंट्स के साथ एक्चुअली में है नहीं, है वो स्टूडेंट है नहीं है, छोड़ो उस बात को छोड़िए। तो सबसे पहली बात है क्या यार ये होना चाहिए, रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए और इसके चांसेस क्या है। अगर सही बात करें, देखो मैंने अभी जो स्टार्टिंग में बात करी उससे आपको लगेगा सर जा रहे हैं किस तरफ, सर जाएंगे जो कि ये चीज नहीं होना चाहिए। बट मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, मैं इसके फेवर में 100% हूं और उसका रीजन क्या है यार, रिवाइज रिजल्ट आना चाहिए। क्वालिफाइंग पेपर का मतलब क्या होता है? क्वालिफाइंग पेपर का मतलब ये होता है कि यार अभी ज्यादा स्टूडेंट्स को क्वालिफाई करवा लेंगे, अभी मतलब कि अगर कम मार्क्स भी आ गए तो हमने हम इसको क्वालिफाई कर जाएंगे, बाकी मेंस में असली कंपटीशन होगा। लेकिन अब तक जितने भी SSC ने बच्चे बुलाए थे, हमें एक्सपेक्टेड था कि उसके आसपास बुलाएगा, किसी ने नहीं सोचा था कि कम बच्चे बुला लिए जाएंगे। बात हम अभी ये नहीं कर रहे हैं कि कट ऑफ कितनी कम होगी, 120 वाला आएगा नहीं आएगा, हम बात कर रहे हैं कि यार ये होना चाहिए। क्यों? एक अच्छा कंपटीशन होना चाहिए था कि भाई हर सीट के लिए 10 बच्चों से ज्यादा 15 बच्चों के आसपास बुलाए जाते, बट SSC ने क्या 8.5 8.4 के आसपास बच्चे बुलाए, ठीक है, जिस वजह से ये उतना बढ़िया नहीं है, ठीक है। अब बात करें कि यार इसके होने के चांसेस क्या है। यार हो सकता है आपका ये पहला दूसरा अटेम्प्ट रहा हो, बट मैंने पिछले 9-10 लगभग 8-9 सीजीएल तो देख ही लिए है ना इस फील्ड में। तो यार SSC जो कह देती है ना उसके बाद आप ये मान लो SSC क्या है, कहीं ना कहीं सरकार का ही एक छोटा पार्ट है कि भाई सरकार का decision is the final decision. तो जिस प्रकार एक अग्निवीर वाली चीज आई थी, आपको पता होगा डिफेंस डिफेंस फोर्सेज में, तो अगर उसको नहीं रोका गया तो यार ये तो आप मान लो कि यार ये चेंज होने के कोई चांसेस नहीं है, चांसेस की बात है। बट क्या इस वजह से हमें अपनी तरफ से कोशिश नहीं करनी चाहिए? The genuine part is कि हमें ट्राई करना चाहिए और हो गया तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज बात वही है कि गवर्नमेंट से फाइट करना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। ठीक, आगे बढ़ते हैं फिर कि यार अगर ऐसा हो भी जाए हम मैक्सिमम क्या डिमांड रख सकते हैं? मैक्सिमम से मैक्सिमम चाहेंगे कि 15 गुना बच्चे बुला लिए जाएं, इससे ज्यादा तो नहीं कह सकते। वैसे तो हम टेन एक्स टेन पॉइंट समथिंग में भी खुश हैं क्योंकि पहले भी नाइन पॉइंट समथिंग बुलाए गए तो टेन एक्स पे भी SSC आ सकती है। तो टेन एक्स से जो कट ऑफ पर तो उतना फर्क नहीं पड़ेगा, बट हम जो बात कर रहे हैं वो ये है कि कंपटीशन एक डिसेंट लेवल का होना चाहिए कि एक, एक सीट पर 12, 14, 15 बच्चे होने चाहिए, क्योंकि ये पेपर क्वालिफाइंग इन नेचर था और क्वालिफाइंग स्टार्टिंग से ये रहा है, क्वालिफाई ज्यादा बच्चे करते हैं, मतलब जितना वैकेंसी उसके हिसाब से काफी ज्यादा बच्चे क्वालिफाइंग वाले पेपर, जैसे हम सीईटी के आगे बात कर रहे हैं, that will be qualifying in nature, तो 60% 70% से ऊपर वाले सब क्वालिफाई कर गए। तो यहाँ एक्सपेक्टेड था कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ज्यादा मौका मिलेगा मेंस में बैठने का। तो कट ऑफ पर इस पर कितना फर्क पड़ेगा, आई होप आप सभी जो है शुभम सर की ये वीडियो आपने देखी होगी कि अगर, अगर 11 लाख बच्चे, सॉरी नॉट 1.1 लैक्स, यानी कि 10 टाइम्स भी, यानी 11,000 वैकेंसीज का अगर 10 टाइम्स भी बुला लिए जाए, है ना, जो कि इकहत्तर बहत्तर हजार से कितना ज्यादा हो गया आपका 28,000 के आसपास जो है ज्यादा बच्चे हो गए। उसके बाद भी जो है जो कट ऑफ यूआर की जा रही है वो 145 है, यानी 146। सर ने 149 बताई थी, 150 तो 145, 146। तो जो बच्चे सब कह रहे हैं ना नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, होना चाहिए, उसमें से अधिकतर बच्चा वो है 120 वाला कह रहा है सर मेरा भी होना चाहिए। बात वो नहीं है, बात ये है कि भाई इसलिए कम होना चाहिए ताकि कंपटीशन एक डिसेंट लेवल का हो। कट ऑफ पे कितना चेंज होगा ये हमने डिस्कस किया। तो सबसे बड़ी चीज ना पता है वही बात है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि काफी सारे स्टूडेंट्स भी हैं जो ये बस आ, कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम आती है ना उससे बस व्यूज, आज की डेट में हर कोई बस व्यूज बटोरना चाह रहा है। बट क्या हम अल्टीमेट सॉल्यूशन तक जाने की सोच रहा है कोई, कौन कितने एफर्ट्स डाल रहा है, है ना। तो बात यह है कि भाई या तो हम कुछ ऐसा करें कि उसको अंत तक ले जाएं, बट यही है पिछले 7-8 सालों में देखा है कि भाई ये इस चीज पर हमने कितनी बात उठाई कि भाई वेटिंग लिस्ट आनी चाहिए, आनी चाहिए, आनी चाहिए। हम डेफिनेटली इस बात से एग्री करते हैं कि वेटिंग लिस्ट लाने में चैलेंजेस होंगे, वो किसी और दिन हम मान लो डिटेल में बात करेंगे क्या क्या चैलेंजेस है, वो आप भी सोचिएगा, कोई सॉल्यूशन मिलेगा तो आपसे भी मैं पूछूंगा कि क्या। बट अगर इनकी सोच इस प्रकार की होती है, मतलब मान लो अगर गवर्नमेंट चाहती तो किस चीज का सॉल्यूशन नहीं निकाल सकती। सबसे बड़ा अगर कोई कल्प्रिट है ना, अगर मैं कहूं कि भाई सबसे बड़ी चीज जो दुख देती है वो देती है वेटिंग लिस्ट की, वेटिंग लिस्ट का ना होना। कट ऑफ बढ़ रही है, बढ़ने दो, बट अगर मान लो वेटिंग लिस्ट रही, देखो कॉलेजेस होते हैं उसमें भी वेटिंग लिस्ट रहती है, क्यों रहती है? ताकि सीट खराब ना हो। सीट खराब क्यों ना हो? ताकि हमें फीस मिल जाए कॉलेज को। तो इसी प्रकार से अगर हम भी सोचें कि यार हमारी कोई सीट खाली ना रह जाए, इस प्रकार से अगर सोचें तो वेटिंग लिस्ट रखी जाएगी, तो उससे क्या होगा भाई, ठीक है एक बच्चा दस बार पेपर दे रहा है, देते रहे भाई, तू दस बार देते रहे, बट दस बार आप एक व्यक्ति दस जगह जॉब तो लेगा नहीं, तो उससे क्या होगा कि भाई जो बच्चे तीन बार चार बार से सिलेक्शन ले रहे हैं वो सीट को खाली छोड़ेंगे, तो दो महीने तक अगर उन्होंने ज्वाइनिंग नहीं करी तो नेक्स्ट वाला व्यक्ति आ जाएगा। चैलेंजेस इसमें हैं, मैंने इस बारे में सोचा, बट क्या हम सब एक साथ हो सकते हैं कि नहीं यार अब जब तक हम वेटिंग लिस्ट ले नहीं लेंगे तब तक हम रुकेंगे नहीं। तो इस बारे में सोचने की आवश्यकता है। कुछ पॉइंट्स थे, है ना, काफी सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि सर आपका क्या इस पर व्यू पॉइंट है। तो यार व्यू पॉइंट तो ये है, डेफिनेटली हम आपके साथ हैं, आपको जो भी कहना है भाई उसके साथ जो भी आपकी वॉइस है वो हम जहां तक पहुंचा सकते हैं पहुंचाएंगे, है ना। बट व्यूज कई जगह से आ गए, ठीक है, बच्चों तक ये बात पहुंच गई, बट अल्टीमेटली क्या मैं ये मानता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिस पर हमें काम करना चाहिए एकजुट होकर, that is waiting list जब तक ना आए तब तक, मतलब मतलब आप समझ रहे हो, एक दिखने के लिए ये आठ हजार वैकेंसीज हैं, लेकिन आप देखिए इसमें से कम से कम तीन हजार साढ़े तीन हजार बच्चे वही होंगे जिनने पिछली बार सिलेक्शन लिया था। वेटिंग लिस्ट रहे तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, उससे अगली बार अपने आप कट ऑफ कम जाने लग जाएगी।